दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel पर। इस वाली वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hotstar से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों अगर आप Hotstar देखते हैं, Hotstar पर नई नई मूवी देखने का शौक रखते हैं, जैसे ही आप Hotstar को ओपन करने के लिए जाते हैं, अगर आपके सामने कुछ इस तरह का ये error आता है something went wrong, तो गाइस इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको कैसे करना है इस वीडियो के अंदर तीन से चार मेथड बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप फॉलो करते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होने वाला है। तो ज़्यादा समय नहीं गवाते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वही हर बार की तरह आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहे। इसके साथ ही गाइस इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों सबसे पहले स्टेप के अंदर आपको एक बार फ्लाइट मोड को इनेबल करना होगा। अपने नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेना। यहाँ पर दोस्तों आपको एयरप्लेन मोड दिखाई देगा, जिसको हम फ्लाइट मोड बोलते हैं। आपको एक बार इसको इनेबल करने के बाद इसको डिसेबल कर देना है। आपके नेटवर्क एक बार जाने के बाद दोबारा से आ जाएंगे और आपके इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी इशू होगा वो यहाँ से ऑटोमेटिकली फिक्स हो जाएगा। उसके बाद भी दोस्तों अगर आपके Hotstar पर प्रॉब्लम सेम एज it is बनी हुई है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क, आपको इस पर क्लिक करना है। जो भी सिम दोस्तों आप यूज करते हैं जिसमें आपका डाटा है, आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपको एक्सेस पॉइंट नेम पर क्लिक करना है और इसको कर देना है यहाँ से रीसेट। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आ जाने के बाद आपको अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर ही रहना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पर आपको ऐप्स वाला एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है, मैनेज ऐप्स पर टैप कर देना है। सर्च बार पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा Hotstar. Hotstar वाली एप्लीकेशन आपके सामने आती है, आपको इस पर क्लिक करना है। आपको नीचे से क्लियर डाटा पर क्लिक करना है, यहाँ से इसका कर देना है क्लियर ऑल डाटा। फिर दोस्तों आपको डाटा यूसेज पर क्लिक करना है, mobile data, wifi, background data, तीनों में से कोई भी डिसेबल है तो उसको इस तरह से इनेबल कर लेना। फिर आपको ऐप परमिशन पर क्लिक करना है, आपको सभी परमिशन इनेबल कर देनी है। कनेक्शन मेथड पर क्लिक करना है, दोनों को टिक करना है, ओके प्रेस कर देना है। बैटरी सेवर पर क्लिक करना है, नो रिस्ट्रिक्शन पर सेट करना है। बस दोस्तों आपको जस्ट इतना काम करना है। बैक आना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है, सर्च बार दिखेगा, सर्च बार पर क्लिक करना है, Hotstar सर्च कर देना है। अगर दोस्तों आपको यहाँ Hotstar पर कोई अपडेट देखने को मिलती है तो आप अपने Hotstar को अपडेट कर लेना, जिसके बाद दोस्तों आपकी जो प्रॉब्लम है इसका सॉल्यूशन हंड्रेड एंड वन परसेंट हो जाता है और जो आपका Hotstar है वो चलने लग जाता है। देखिए दोस्तों मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, हमारा जो Hotstar है वो प्रॉपरली ओपन हो गया है। तो गाइज आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना, एक प्यारा सा कमेंट करना। मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।